देखिए, दक्षिण Israel में ही इस वक्त हम लोग हैं। हमास से महज पाँच किलोमीटर की दूरी पर इस वक्त हम लोग हैं। एस्केलॉन दक्षिण Israel का सबसे बड़ा शहर है और यहाँ से जेरोत, रीम और दूसरे जो शहर हैं Gaza Strip से, यानी गाजा पट्टी के बगल में, वो यहाँ से महज चार किलोमीटर है। वहाँ गाजा पट्टी में Israel ने फूड, ईंधन, पानी को रोक रखा है ताकि गाजा में पहले से भी ब्लॉकेड था, लेकिन हमास के हमले के बाद स्थिति और बेकार हो गया। हम लोग भी दक्षिण Israel में हैं। एस्केलॉन में लगातार हमला हो रहा है, इसीलिए एस्केलॉन शहर जो है वो सबसे बड़ा शहर है आज की तारीख में Israel का, जो इस हमले से प्रभावित हुआ है। और यहाँ से दक्षिण में जाएंगे, वहाँ सड़कों पे बहुत जगह लाशें पड़ी हुई हैं जो Israel और हमास की लड़ाई के बीच जिन लोगों की जानें गई हैं, वहाँ जाने से रोका गया है लोगों को। Ma'am, please tell me, towards going to southern part of this Israel, what is the situation like?
Now we cannot work, we cannot be anywhere. We need to go home. Now I'm going home. Everything is shatters. We need to be to wait and, and to fix it. Now my house in one room don't uh, available to my children. We got uh, the big the room for the safe room.
You have safe uh, safe zone. Can you show me?
Yeah, safe. Yeah, I can show you.
Can you show me? I will show you. Ankita आपको दिखाते हैं सेफ जोन। अगर आप वहां हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आपको पहुंचना होगा। अगर मिसाइल के सायरन की आवाज आती है तो 30 सेकंड से एक मिनट के बीच में, अपने दर्शकों को यह भी बता दें, एस्केलॉन गाजा पट्टी से 10-12 किलोमीटर की दूरी पे है। यहाँ जब मिसाइल से हमला होता है तो Israel की सेना को रिएक्ट करने में, यानी उनका जो डिफेंस सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम, उसको रिएक्ट करने का वक्त 30 सेकंड का होता है। लेकिन अगर आप तेल अवीव, जो कि यहाँ से 70-80 किलोमीटर है, वहां अगर आप मिसाइल छोड़ते हैं तो वहां रिएक्ट करने का समय एक से डेढ़ मिनट का होता है। तो एक से डेढ़ मिनट के अंदर आपको सेफ जोन में जाना होगा। Up up stairs, तो यहाँ से हम कोशिश करेंगे,
Yeah, it's up near the apartment. Just a minute. Let me show you.
हम कोशिश करेंगे वहां जाए। आप देख, हम ऊपर जाने के जो सेफ जोन ऊपर में भी बने होते वो आपको दिखाते हैं। देखिए, पहले आपको यहाँ दिखा दिया, यहाँ वाटर रखा गया है। अगर आपको कई दिनों तक रखना पड़े, वाटर पहले से रखा गया है, पानी की व्यवस्था की गई। यहाँ भी हालात बहुत खराब है। This is safe zone.
This is safe zone.
How is it safe zone and why other parts of your house is not safe zone?
This is this is a safe zone for four apartments in this building. No safe zone in the house. It's be, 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 be out of the house. This is a concrete, concrete, concrete building.
Concrete.
And this is safe because in the middle of the building, this is concrete. This is the room, the only room in the building on concrete. All floor, they got the same room, and all four apartment, the time of uh, Have something happened, they came here.
देखिए, जब भी कुछ अगर सायरन की आवाज आती है, मिसाइल का अलर्ट आता है, आपके पास एक से डेढ़ मिनट का वक्त होता है, लेकिन एस्केलॉन में तो वो वक्त आपके पास तीस सेकंड से एक मिनट का है। तो चार अपार्टमेंट के लोग यहीं आ जाते हैं, क्योंकि अगर आप यहां आ गए तो सुरक्षित है। बहुत घरों के अंदर इस तरह के सेफ जोन बनाए गए, कंक्रीट के बने होते हैं, सामान्य जो इमारत होती है, यहाँ अगर मिसाइल भी आता है तो उसे उसके इफेक्ट की जद में नहीं आएगा। मिसाइल गिरता गिरेगा भी तो पहले बिल्डिंग दूसरी तरफ है और भी इमारतें हैं, उससे होकर गुजरना होगा। तो सेफ जोन जब बनाया जाता है, यहाँ हर घर में, हर होटल में आपको सेफ जोन दिखेगा।